प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जग्त प्रसिद्ध हैं. उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें. इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है. पहले उसे क्लिक कर दें. उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें. बस हूँ गया काम. अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी प्रभू इशुके शुब नाम में आप सबको मेरा नमस्कार अपन लोग कुछ महीनों से पवित्र बाइबल से रोमियो नामक पुस्तक का ध्यान कर रहे हैं अब लगबग उसके आखरी हिस्से में हम पहुँच गए हैं पिछले हफ्ते 13 अध्याय का अध्यान करते समय मैंने ये बात याद दिलाई थी कि जो भी प्रभू इशुका शिष्ष्य है जो अपने आपको प्रभू इशुकी संतान कहता है ये उसकी जिम्मेदारी है कि वो अपने राज्य के सारे नियमों और कानूनों का पालन करे क्योंकि राज्य का शासन जो भी व्यक्ति करता है अच्छा हो या बुरा लेकिन उसको उस सीट पर प्रभू ने बैठाया है और इसलिए हमारी जिम्मेदारी है कि राज्य के सारे नियमों और कानूनों का हम पालन करें इसका एक छोटा सा उदाहरंड मैंने पिछले हफ़ते दिया था जब हम लोग दुकान में जाते हैं स्टील के अलमारी खरीबने के लिए जाते हैं तो दुकान दार आपको पांच हजार रुपे से लेकर पचीस हजार रुपे तक की अलमारी या दिखाता है उसमें से कोई अलमारी आपको पसंद आ जाती है और जब आप कहते हैं कि भाईया एक पकी रसीद दे देना तो वो कहता है कि पकी रसीद यदि आपको चाहिए तो दस हजार रुपे के अलमारी पे दो हजार रुपे का टैक्स और लगेगा और यदि आपको पकी रसीद नहीं चाहिए तो दस हजार की जो अलमारी है वो मैं आपको दस में ही दे दूँगा बलकि वो मुझे पेपर पर दिखाना नहीं पड़ेगा इसलिए मैं वो आपको नो हजार की दे दूँगा तो कई बार हम लोग ये सूचते हैं कि तीन हजार रुपे बच जाएंगे और उससे कह देते हैं भाईया कोई रसीद वसीद नहीं चाहिए ये रखो नो हजार रुपे और मैं अलमारी ले जा रहा हूँ प्रभु का वचन ये याद दिलाता है कि प्रभु के बच्चे के लिए ये सही नहीं है यदी हम जाते हैं कोई चीश खरीदते हैं और उस चीश पर सरकार ने टैक्स लगाया है तो ये हमारी जिम्मेदरी है कि हम वो टैक्स अदा करें और पकी रसीद लें प्रभु का वचन ये कहता है कि हम इस कार्य को करें सात्वे पत्में हमने पढ़ाया था इसलिए हर एक का हक चुकाय करो जिसे टैक्स चाहिए उसे टैक्स दो आप कहेंगे कि सर आप कैसी बात करते हैं अन्याय हो रहा है देखिए प्रभु इस बात को जानते हैं कि न्याय हो रहा है या अन्याय हो रहा है और इसलिए न्याय अन्याय प्रभु के उपर छोड़ दें प्रभु का वचन जो कहता है उसके अनसार जीवन बिताना हम लोग शुरू कर दें आज हम चौदहुए अध्याय को देखते हैं चौदहुए अध्याय का एक विशे है जो मेरे आपके लिए बहुत महतुपूर्ण है और चौदहुए अध्याय ये बात याद दिलाता है कि यदि हम प्रभु की संतान हैं तो मुझे और आपको अपने भाई के जीवन में किसी भी तरह की गिरावट का कारण नहीं बनना चाहिए भाई के जीवन में गिरावट का कारण से क्या मतलब है देखिए हम जब एक समाज में रहते हैं तो उस समाज में भाई है, बहन है, चाचा है, मामा है, ताउ है सबको एक साथ प्रभु के वचन में भाई कहा गया है हमारी बोली, हमारी वानी ऐसी होनी चाहिए कि मेरे भाई के लिए वो चोट का कारण ना बने यहाँ हम देखते हैं चज़दम्ए अध्याए के तेरहुंए पद में हम देखते हैं या सही कहा जाए तो सातमे पद में हम देखते हैं हमेंसे ना तो कोई अपने स्वयãy makers के लिए जीवित रहता है मतलब प्रभू ने मुझे और आपको इस संसार में रखा है तो वो सिर्फ सुबह उठकर खाने पीने और अपनी मनमानी जीवन बिताने के लिए नहीं है प्रभू ने हमको एक समाज में इसलिए रखा है कि हम उस समाज में अन्य लोग जितने भी हैं उनका भी ख्याल रखें जिस तरह से हमारा शरीर है प्रभू का वचन बार-बार इस मामले में शरीर का उदाहरन देता है शरीर के सारे अंग सही तरीके से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और जब एक दूसरे से जुड़ कर आपस में ताल मेल के साथ कारी करते हैं तबी उन अंगों का उपयोग है अपन हर संडे शाम को यहां इस सत्संग में आते हैं कल को मान लीजिए आगली बार सत्संग में आते हैं तब आप देखते हैं कि तमाम भाई बहन आके बैठे हुए हैं लेकिन एक हाथ अपने आप चला आ रहा है बड़ा सा विशाल हाथ एक पैर चला आ रहा है अपने आप एक बड़ा सा सर अपने आप आ रहा है और एक कुरसी पर बैठ रहा है आपको क्या लगेगा मुझे तो लगेगा कि यह तो कोई भूत महल है जहां मनिश्यों के शरीर के कटे हुए अंग चल रहे हैं और आके कुरसीयों पर बैठ रहे हैं का आप अकेले से चल फिरे आप खुद जानते हैं वो कि कितना अबनॉर्मल कितना असामान्य है कटा हुआ सिर अपने आप उड़कर आए और कुरसी पर बैठ जाए तो मैं करता हूँ यहां जितने लोग हैं सब के सब यहां से भाग जाएंगे शरीर के सारे अंगों का एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ होना और तालमेल जरूरी है प्रभू का वचन यह याद दिलाता है कि मैं और आप एक शरीर के अंग हैं और इसलिए हम में से ना तो कोई भी व्यक्ति अपने स्वयम के लिए नहीं जीता है प्रभू ने हमें जो जीवन दिया है ये जीवन दूसरों की सेवा करने के लिए है आप कहेंगे वा शास्त्रे सरवा हमारा जीवन दूसरों की सेवा के लिए तो हमारा क्या होगा अरे भाई यदि तुमारा जीवन दूसरों की सेवा के लिए है तो दूसरों का जीवन तु तब हमारा जीवन धन्य होता है और हमारा जीवन सफल होता है। इसके बारे में नीति शास्तर की एक कहानी है जो मैं कभी नहीं भूल सकता। एक बार एक आदमी कहानी है सिर्फ ये वास्तविक नहीं है एक बार एक आदमी नरग गया नरग गया तो उसने देखा कि वहां तो एक से एक बढ़िया खाना पीना मिठाई साब कुछ मेज पर रखा हुआ है। जो जितना खा सकता है वो खा सकता है लेकिन एक परेशनी क्या है कि हर एक के हाथों में बांस बंदे हुए हैं या बांस के समयन बड़े बड़े दस फुट लंबे चम्मच बंदे हुए हैं चम्मच यहां से लेकर यह बंदा हुआ है उसका रिजल्ट क्या है कि आपके हाथ में 10 फुट लंबा चंवच बंदा हुआ है लेकिन आप हात यहां से मौड नहीं सकते थीक है रिजल्ट क्या हुआ जितने लोग हैं वो चंवच उठाएं इसमें खाना लें लेकिन हात नहीं मौड पा रहें इसलिए खाना कहीं गर जाएं वो उस चमच को यो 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 फिराए जिससे कि वो किसी तरह से अपने मूँ में आए तो दस फुट लंबे चमच को जो हाथ टेडा नहीं कर सकता वो यो उसने उठाया और यो यो हिला रहा है तो चमच से सारा खाना बाहर गिर रहा है उसके बाद सपने का सेकंड पार्ट उसने देखा स्वर्ग गया वहाँ पर भी स्तिती बिलकुल वैसी है टेबल है बहुत सारे लोग हैं सबके हाथ में 10-10 फुट के चमच बंदे हैं वहाथ नहीं मोड सकते लेकिन वहाँ उसने देखा कि हर आदमी चमच से खाना उठाता है सामने वाले को खिलाता है वह चमच से खाना लेता है सामने वाले को और वहाँ सब खा रहे हैं पी रहे हैं मस्त हैं वास्तविक स्वर्ग ऐसा नहीं होता है वास्तविक स्वर्ग अलग है लेकिन ये नीति कथा इस बाद को याद दिलाती है कि हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए यदि हम सिर्फ अपने स्वार्थ की पूर्ती करेंगे तो हम कभी खुश नहीं होंगे, कभी तुर्प्त नहीं होंगे, कभी हमारा पेट नहीं भरेगा यही है प्रभु का वचन जो हमको कहता है कि हम मेंसे कोई भी यक्ति अपने लिए नहीं जीता है हम यदि वो खाना उठा रहे हैं तो यबरदस्ती उसको अपने मुँ में लाने की कोशिश करें जो कभी हो नहीं सकता है, उसके बदले यदि हम अपने पड़ोसी, अपने भाई, अपने बहन की मदद करें तो उसी तरह से वो भी हमारी मदद करना सीखेगा और हम सब आत्मिक रूप से तृप्त हो जाएंगे इसके बारे में प्रभू का वैचन और थोड़ा सा हमको विस्तार देता है, डीटेल देता है तेरवे पड में दस्वे पड को देख लेते हैं, तो वहां लिखा है, तुम अपने भाई पर क्यों दोश लगाते हो, क्यों अपने भाई को तुछ जानते हो हम सब प्रभू के न्याय सिम्हासन के सामने खड़े होंगे दो बातें यहां हमने देखी, एक मैं अपने भाई को तुछ ना जानू, दूसरी बात मैं अपने भाई पर दोश ना लगाऊ, आप कहेंगे कि शास्त्री सर मैं तो दोश नहीं लगाता है, ठेर ये, ठेर ये, ठेर ये जरा ये तो बताएं कि आपने जीवन में कभी भी किसी व्यक्ति पर दोश नहीं लगाया, आप कहेंगे कि हाँ शास्त्री सर लगाया था, लेकिन उसने गल्ती की थी, इसलिए उस पर दोश लगाया, एक बात बताएं, हम में से कौन है जो सर्वी जानी है, हम में से कौन है जो सर्वी जानी है, आदे अदूरे ज्यान के साथ दूसरे की बुराई करना गलत है, इसके एक उदाहरंड में बताता हूँ, आदे अदूरे ज्यान के साथ जब हम दूसरे की बुराई करते हैं, तब अर्थ का अनर्थ कैसे हो जाता है, एक बार की बात है, जब मेरा बच् मैं जब नौकरी से वापस आता था तो वो मैं उत्तर भारत की बात कर रहा हूं जहां कड़ी गर्मी पड़ती है वहां मोटर सेकल तो ऐसा धादक जाता है कि उसका जो साइलेंसर है उससे आपका पैर चू जाए तो पैर जल जाता है मेरे साथ कई बार हो चुका है बल्कि वो इतना गरम होता है कि तरी कॉटन का पैंट यदि उसके संपर्ख में आ जाए तो तरी कॉटन पिगल जाता है तो एक बार मेरे पड़ोसी ने दूर से देखा कि मैं अपने दो या धाई साल के बच्चे से कह रहा हूं कि चूके देख चूके देख मैं नौकरी से वापस आया था बच्चा दोड़ते हुए डैड़ी डैड़ी कहते हुए मुझसे मिलने के लिए आया मैंने का इधर आओ और यह मोटर सेखल को जहरा चूओ तो उसने चूआ करते हुए मैं जल गए करते हुए वो रोने लगा पड़ोसी को क्या लगा अरे मैं तो समझता था कि यह शास्त्री तो बड़ा दयालू और करणा मैं व्यक्ति है वो अपने बच्चे के साथ कैसा क्रूर व्यभार कर रहा है आप भी तो यही कहेंगे यदि आप वहाँ खड़े हो खड़की पर और आपको दिख रहा है कि मैं आया बच्चा दोड़ते दोड़ते आया डैडी डैडी करते हुए और मैंने का आजा आजा इदर आके इसको हाथ लगा ले हाथ लगाया और बच्चे का हाथ जल गया तो आप भी तो यही कहेंगे कि कैसा क्रूर पिता है लेकिन जरा एक बात याद रखें हमें से कोई वेक्ती सर्विग्यानी नहीं है ठीक है और इसलिए जब तक घटना को पूरी तरह से आप ना जाने आप उस घटना का मुल्यंकन नहीं कर सकते घटना ये थी कि उत्तर भारत की कड़ी गर्मी में धाई साल की उमर का मेरा बच्चा एक छोटे सी जांगियां अंडरवेर के लावा कोई कपड़ा नहीं पैनता था दिन बर घर में नंगा धरंगा गूमता था और जब मैं गाड़ी आकर वहां रखता था तो वो गाड़ी के साथ खेलता था silencer बिल्कुल एकदम से खुला रहता है और मेरे गाड़ी उस जमाने में गाड़ी का जो model था उसमें तो silencer यो सामने को रखा रहता था मैंने उससे 50 बार का कि बेटे डाड़ी गाड़ी लाएं हैं गरम हैं इसको चूना नहीं लेकिन वो उसी के आसपास खेले तो फिर मैंने क्या किया कि गाड़ी लाके रखता है तो उस पह ठंडा पानी डालना शुरू किया तो मेरे फादर ने का कि क्या गड़वट कर रहे है दो दिन में तुमारी गाड़ी क्रेक हो जाएगी इस तरह से ठंडा पानी डाले अब अब मेरे सामने ये समस्या थी कि गाड़ी रखके किसी दिन गाड़ी रखके जल्द बाजी में मैं अंदर चला जाओंगा मेरा बच्चा वहां आकर खेलेगा और या तो वो सैलेंसर को चू लेगा या उसका बदन जो पूरी तरह से एकदम से नगन है वो अंजाने सैलेंसर से चू जाएगा तो मेरा बच्चा तो बुरी तरह से जल जाएगा मैं जल चुका था उसके पहले एक बार जब गाड़ी पलट गई और मेरा पैर सैलेंसर के नीचे चला गया तो सच कहता हूं पैंट के ऊपर गिरा पैंट पिघल गया जैसे कि बटर में किसी ने चाकू डाल हो और उसके बाद मेरा पैर जला तो जब एक अडल्ट एक प्रोड यक्ति पैंट की ऊपर से जब सैलेंसर उसको चू गया तो पैंट को जला दिया पैर को जला दिया एक धाई साल का बच्चा अन जाने उसके उपर गिर जाएगा उसकी क्या हिस्तिती होगी ठीक है तो उसक 250 बार का नहीं माना तो अब मेरे सामने क्या तरीका था एक दिन मैंने बच्चे को उस गाड़ी में एक ऐसा पोर्शन जो ज़्यादा गरम नहीं होता है हम प्रोड लोग तो बड़े आराम से उसको यह हाथ लगा सकते और मैंने ऐसे हाथ लगा कि उसको बताया था मैंने देखा कि डैड़ी चू रहे हैं उसने चुआ जल गया बुरीतर से नहीं जला लेकिन इतना जल गया मतलब उसके हाथ में इतना दर्द हुआ कि आए इंदा वो मौटर बाइक से 10 फुट दूर रहता था ठीक है अब समझ में आई पूरी घटना तो जिस यक्ती ने आदी रहता था कि मेरा बच्चा कुछ भी बोलो 50 बार बोला लेकिन वो खेलेगा मोटर बाइक के पास पानी डाला तो मुझे पता चला कि मैं तो गाड़ी बरबाद कर रहा हूं फिर मेरे सामने सिर्फ यह तरीका था बच्चे को बताओं कि बेटे इसको चूओ गे तो दर्द हो होगा तो बिना कोई नुकसान के बच्चा है मैंने बिना कोई नुकसान के उसको एक सेफ जगह पर हात लगवाया उससे मेरा बच्चा हमेशा हमेशा के लिए सुरेटशित हो गया घटना को बिना पूरी तरह से जाने बिना हम दूसरे की बुराई करें तो इस बात को याद रखें कि हम सरवी ग्यानी नहीं है और इस कारण हो सकता है कि दस में से नो बार हम अपने भाई की गलत बुराई कर रहे हैं इसलिए प्रभु का वचन कहता है यहां मैंने दस्वापद आपको कौन सा पद पढ़के सुनाया था दस्वापद तुम अपने भाई के उपर क्यों दोश लगाते हो क्यों अपने भाई को तुछ जानते हो उसी तरह से दोश लगाने के समान जैसा मैंने आपको बताया हम संपूर्न कारण नहीं जानते उसी तरह से भाई को तुछ जानना हम नहीं जानते कि मेरा भाई कोई कारी कर रहा है तो वो क्यों कर रहा है कई बार हम भाई अपनी बहन को ऐसा कारी करते हुए देखते हैं जो शायद हमको लगे कि ये हो क्या रहा है, ऐसा क्यों कर रहा है, मान लीजे कि आप एक दिन अपनी खड़की से देखते हैं, तो आप देखते हैं कि आपका भाई तो एक शरावी के बगल में बैठा हुआ है, तुरंत आ अपने पूरी बात देखी होती, तो स्थिती अलग थी, पूरी घटना क्या है, पूरी घटना ये है कि शरावी के वो बेहोश, बिनाहोश में जब सड़क पर चल रहा था, तब अचानक दूर से एक गाड़ी आती हुई नजराई, आपको मालूम था ग्यारंटी से कि गाड गाड़ी वाले ने उसको नहीं देखा, उसने गाड़ी वाले को नहीं देखा, तक्र होगी और इसलिए आप सड़क पर खड़े होगे चिलाते हुए, और आपको देखके गाड़ी वाले ने गाड़ी रोग दी, तक्र नहीं वो आगे चला गया, आपके घर के सामने वो शर कर पे डाल दिया जिससे कि उसको होश आ जाये आप शराबी के साथ संगती कर रहे हैं cách जी नहीं आप उसको जीवन्दान ले रहे हैं क्योंकि आप को मालूम है कि घर पे उसकी जवन बेभी उसके इंतिजार में हैं उसके तीन ये चार छोटे बच्चे उसके इंतजार में हैं और यदि आज दुरगटना में उसका जीवन समाप्त हो जाता है यदि उसको आप होश में नहीं लाते तो अभी तो आपने बचा लिया आगे जाके उससे जादा दुरगटना होगी इसलिए उस स्तृरी पर और उस को तुछ जानता है अच्छा शास्त्री सरब शराबी कबाबी लोगों के साथ उठने बैठने लगे हैं वो भी इतने खुले में आपने पूरी गटना नहीं देखी इसलिए प्रभू का वचन दो बातें बहुत क्लियरली बताता है यदि आप प्रभू की संतान है तो तुछ ना जाने अपने भाई पर दोश ना लगाएं अपने भाई को तुछ ना जाने ये बात आगे भी लिखा हुआ है इस पूरे अध्याय में इस बात के बारे में लिखा हुआ है दोश ना लगाएं दूसरे को तुछ ना जाने प्रभू का वचन याद दिलाता है कि मे तेरे और आपके जीवन में हमारा व्यवहार प्रभू ने जिस तरह से व्यवहार किया था उसके समान होना चाहिए। जब प्रभू इस संसार में थे तब लोग जान बूच कर एक औरत को जो व्यविचार के अपराद में पकड़ी गई थी उसको खैंच खांच कर प्रभू के सामने लाए। प्रभू इशु यहूदी थे। यहूदियों के बीच में काईदा था कि यदि कोई व्यक्ति इस तरह के अपराद में पकड़ा जाता है तो उसको मृत्यु दंड दिया जाए और वो भी कैसे पत्थरों से मार मार के उसको मृत्यु दंड दिया जाए। जब जबे प्रभू के सामने उस स्त्री को लाए और प्रभू से बुला प्रभू इस औरत को हमने फलानी गलती में पकड़ा है अब आप बताइए क्या करें। मालूमें प्रभू ने क्या जबाब दिया। प्रभू ने कहा कि मृत्यु देना चाहते हो न तुम लोग। हाँ जो खड़े हुए थे कि अब ही उसको ख़तम करते हें हैं? जिसने जीवन में एक भी पाप नहीं किया वो पहला पथर मारे ऐसा कोई व्यक्ती है क्या जिसने कभी कोई पाप नहीं किया। प्रभू ने एक काम और किया, प्रभू वहां बैटकर प्रभू ने एक व्यक्ति के बारे में लिखा हत्यारा, तो देख कि उसकी हालत खराब होगी, अरे ये तो समाज में किसी को नहीं मालूम था कि मैं हत्यारा हूँ, अब प्रभू ने जमीन पे बाकाइद है लिख दिया क मैं हत्यारा हूँ तो वहां से गाइब हो गया भाग गया दूसरे के बारे में लिखा चोर तो वहां से भाग लिया क्योंकि आज तक किसी और को नहीं मालूम था अब उस औरत को मारने के बहाने अब वो सब के सामने जो है नंगा हो गया तीसरे के साथ बारे में प्रभू ने लिखा दिया विचारी, तो वो तो सर पे पैर रखके वहां से भाग लिया, जब तीन समाज के उन्नत लोग भाग लिये, तो बाकी तो एकदम से भाग लिये, देखिए, ये है जो प्रबु हम से चाहते हैं, जिसने गलती की है, उसको सजा मिलेगी, आप वो न्याय कानून के ह हात में छोड़ दीजे, हम न्याय कानून हात में ना लें, और इसलिए प्रबु ने उनसे ये नहीं कहा, कि पत्थर मत मारो, क्योंकि न्याय न्याय है, कानून कानून है, लेकिन प्रबु ने उनसे ये जरूर कहा कि देखो, कानून हात में लेने से पहले, ये जरा सोच लो मेरे पुत्र, मेरे पुत्री कि तू जो कानून को हाथ में लेना चाहता है, तू निश्कलंग है क्या, तू निश्पाप है क्या इसलिए पहले अपने गरेबान में जहांक के देख लो देख लो कि तुमने यदि जीवन में कोई पाप नहीं किया है, तो उठाओ पत्थर हिम्मत के साथ और फेंको उस तरह के उपर, सब भाग लिए यही है प्रभु के वचन का कहना, कि मेरे और आपके जीवन का आदर्श प्रभु येश्व ने जो किया वो होना चाहिए अपने भाई को ना तो बुरा कहें, ना ही अपने भाई को तुझ चुमाने ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि हम मैंसे कई लोग इवन बातचित करते हैं तो वो बातचित इस तरह से करते हैं कि दूसरे पर दोश लगे मुझे याद है आज से बहुत साल पहले मैं एक जगे एक लेक्चर देने के लिए गया था उन दिनों कलर फोटोग्राफ नहीं होते थे मैं 1970 आदी की बात कर रहा हूँ उन दिनों सर्फ ब्लेक औन वाइट फोटोग्राफ होते थे, आज के समयन फ्लैश क्यामरा नहीं होता था तो उसमें जैसे तैसे फोटोग्राफ में आज आता था आदमी लेकिन एकदम से आज के समयन स्पष्ट नहीं आता था तो उन दिनों लेक्चर दे रहा था तो एक घर में मुझे खाने के लिए बुलाय गया एक मसीही परिवार में तो खा रहे थे तो इस बीच माता जी बुली कि सर आप आए हैं आपने हमारे बच्चे वगरे नहीं देखे बच्चे घर के बाहर हैं ये आल्बम देख लीजिए तो एक एक करके आल्बम देखने लगा योँ देखते गया देखते गया तो उसमें एक लड़के का चित्र था जिसके बाल स्त्रीयों के समान लמבे थे प्रबु के वच्चन में सपश्ट लिखा हुआ है कि पूरिशों को स्त्रीयों के समान बाल नहीं बढ़ाना चाहिए तो मैं योँ देखता गया तो ये मेरी बिटिया है, ये मेरी नाती है, पोती है, चाचा है, वो है, ये है और ये डॉक्टर है, कलेक्टर है जब उनके लड़के का चित्रा आया जिसने स्त्रीयों के समान बाल बढ़ा रखा था तो एकदम से वो बोली कि ये मेरा बेटा है, इसने आपके समान बाल बढ़ा रखे हैं, अच्छा, मैं तो चकित रह गया, उसके बाल यो बड़े कंधे से भी नीचे जा रहे थे, मैंने जीवन में कभी बाल इस तरह से नहीं बढ़ा है, आज मेरे बाल जितने बढ़े हुए ह इतने बढ़ जाते थे तो फादर जहे एकदम से जाके बाल कटा के घर पे आज फादर इतना strict अनिशासन रखते थे, आज मैं आपके सामने जो बोल रहा हूँ, आज मेरे बाल जितने बढ़े हैं, अच्छली नाई के पास जाने का समय हो गया है, टाइम ना मिला लास्ट नीचे मेरे बाल ना जो रहा हैं, मैंने पूछा आप क्या कह रही हैं, हाँ, आपके समय नहीं तो इसने बाल रखें, अच्छा, मैं हैरान हो गया, मैंने पूछा कि मेरे लंबे बाल आपने कहां से देखें, तो उन्होंने बड़े महनत से पलट पलट के, उस जमाने में 1970 मे किसी अकबार में मेरी फोटो चपी थी, उन्होंने में आफसेट प्रेस नहीं होते थे, ये मैं याद दिला दूँ, डिजिटल क्यामरा नहीं होता था, सुर्फ ब्लैक अन वाइट होता था, फोटो लेके बाकाइदा उसका ब्लॉक बनवाया जाता था, पता नहीं आप में इस पेपर में छपा था, सहीयोग से उस इंजम कर सियाही फैल गई थी, तो अच्छरों पे सियाही फैली है, चित्रों पे सियाही फैली है, तो मेरे सारे सर के उपर सियाही फैली हुई थी एक तरफ, माता जी ने जब ये चित्र देखा, तो उसको बहुत ही कैरफली काटकर एल्बम में रख लिया जिससे पचास लोगों को बता सके हूँ शास्त्री को देखो वो बढ़ा सकता है तो अपना बच्चा क्यों नहीं बढ़ा सकता मैंने सर पीट लिया आप जो एक चुत्र में देखना चाते हैं वही आप देखेंगे मैंने का माताई जी सारे चुत्र देखो अख़वार में सब पे स्याही फैली हुई है इतना बड़ा बाल हम बढ़ाएंगे अरे इससे तिहाई बाल हम बढ़ाएं तो हमरे फादर गर के बाहर निकाल देगे अच्छा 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 हाँ फिर भी अब बाल लंबे रखते हैं ऐसा मेरा अनुमान है वैसे ही अपना लॉंडा भी रखता है मतलब कि मैं अपने बच्छे के लिए समाच के एक आदरनी व्यक्ति की बुराई करूं जिससे कि मैं अपने बच्छे को बचा सकूं अपने भाई पर दोश ना लगाना जब प्रभु का वचन कहता है तो मैं यह याद दिलाना चाहता हूँ हम मैं से कई लोग अपनी गलतियों को अपनी बुराईयों को अपनी कमियों को और अपनी घटियों को चुपाने के लिए मूँ खोलते ही दूसरे व्यक्ति की बुराई करते हुए मूँ खोलते हैं इस तरह के बादचित आपने सवा अरे कोई धर्मीने कोई भक्त अरे सब बुरे हैं अरे सब दिखावटी है सब ढोंग है बादचित सुनी है क्या अरे सब ढोंगी है सब डोंग है आपको इससे क्या लेना देना आप यदि प्रभू की संतान है तो आप अपना जीवन फिक्स कीजिए उसकी मरमत कीजिए उसको सही रीती से ले चलिए काहे को दूसरे को देखते हैं प्रभू ने एक बार कहा भी था कि तुम दूसरे की बुराई क्यों करते हो त दूल के दो तिन टुकड़े पड़े हुए हैं तुम अपने भाई की दूल आँख की दूल को क्यों देखते हो तुमारी आँख में तो बड़ावसा लठा पड़ा हुआ है उसको पहले निकालो तो तुम अपने भाई को और ज़्यादा सफाई से देख सकोगे प्रभु ईशु ने मुझे और आपको हम अयोग निकम में पापी लाचार लोगों को अपनी दया में एक नया जीवन दिया मेरी आपकी योगिता के कारण नहीं प्रभु ने अपनी दया में मुझे और आपको एक नया जीवन दे लेकिन अपनी दया में वो नया जीवन दे प्रभु एक शर्थ हमारे सामने रखते हैं क्या शर्थ है वो शर्थ यह है कि बेटे मैंने तुमारे उपर दया दिखाई तुम भी बिटिया तुम भी दूसरों पर दया दिखाओ दोश लगा कर बात मत करो दूसरे को तुछ ना जाने आज हमने प्रभु के वचन से ये अपने सोचने का तरीका जाच कर देख लेना चाहिए हमें अपने आपको मनसा वाच्या करमना जाच कर देखना चाहिए मेरी सोच कैसी है क्या मैं हमेशा अपने भाई और बहन की बुराई करते हुए सोचता हूँ मेरी बोली कैसी है क्या मैं मूग खोलता हूँ तो अपने बहाइ बहन की बुराई के साथ बोलता हूं मेरे कर्म कैसे है मैं अपने बहाई या बहन के लिए ठोकर के कारण बनता हूं क्या प्रभु का कहना भिलकुल साफ है मैंने अपनी करुणा में तुमको एक नया जीवन दिया शाश्वत जीवन दिया अब वही करुणा तुम्हारे भाई और बेहन के प्रती तुम्हारे जीवन में होनी चाहिए यह है जो आज प्रभू के वच्छन से हम सीखते हैं लेकिन जब प्रभू की करुणा के बारे में मैंने बोला तो उसके साथ साथ एक बात और याद दिलाना चाहता हूं प्रभू का वच्छन हमको ये भी याद दिलाता है कि इस अंसार में जन्मे हुए मैं और आप किसी भी तरह से प्रभू के समक्ष निर्दोश नहीं है प्रभू के सामने खड़े होने की योग नहीं है प्रभू जब हमको देखते हैं तब हम मैंसे कोई भी व्यक्ती पवित्र नहीं है लेकिन हम अपवित्र लाचार अभागे लोगों को एक नया जीवन देने के लिए ही प्रभू आज से 2000 साल पहले इस संसार में पधारे थे प्रभू पधारे 2000 साल पहले थे लेकिन प्रभू के पधारने के बारे में भविश्यवाणी तो मनिश्की सृष्टी के समय से हो गई थी मनिश्की सृष्टी के समय ही ये बात बता दी गई थी कि एक मुक्तिदाता इस संसार में पधारेंगे वे मुक्तिदाता आज से 2000 साल पहले इस संसार में पधारे 33 साल की जीवन के बाद उनने जानकर सूली पर अपना जीवन मेरे और आप के लिए अर्पित कर दिया चालिस दिन तक अपने शिष्यों को उनने तमाम तरह की शिट्षा ही दी और उसके बाद शिष्यों के देखते देखते सुर्ग पर उठाली कई जब सारे शिष्य今天 देख रहे थे कि प्रभु कहां गए प्रभु कहां गए तब सवर्ग दूत्तों के एक दल उनके सामने तुम लोग क्यों यहां खड़े हुए हो, प्रभु जिस तरह से तुमारे सामने आकाश में चले गए थे, उसी समान प्रभु वापस आएंगे, प्रभु ने स्वयम अपने जीवन में यही बात कही थी, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ जिससे तुमारे लिए भवन तैयार कर सकूँ, तुम सब के लिए वहाँ दिव्य भवन है, तो प्रभु जो भवन मेरे और आप के लिए तैयार कर रहे हैं, उसमें प्रवेश करने के लिए हमने अपने आपको तैयार कर लिया है, क्या, प्रभु ने शर्ट भी बहुत सरल शर्ट रखी है वो यह है तुम मान लो कि तुम पापी हो और तुम यह मान लो कि मैंने तुम्हारे लिए अपना बलिदान दिया मुझे अपना मुक्तिदाता मान लो मैं उसी चंड तुमको अपना बेटा और बेटी बना लूँगा तुमको शाश्वत जीवन प्रदान करूँगा और बाद में जब तुम इस संसार को छोड़ कर जाओगे तो तुमारे लिए जो भवन मैंने तयार किया है मेरे बेटे, मेरी बिटिया वो भवन तुमारे लिए है सदा सरवदा के लिए आपने इस प्रदेश में एक से एक भवन देखे होंगे ये प्रदेश इस बात के लिए जाना जाता है कि लोग एक से एक सुन्दर आकरशिक और देखने में बहुत ही मन भावना मकान बनाते हैं यदि मनिश इस तरह का मन भावना मकान बना सकता है जिसको देखते ही हमारी आखें चुन्दिया जाएं तो प्रभू मेरे और आप के लिए संसार के इस रिष्टा मेरे और आप के लिए जो भवन बना रहे हों उसकी क्या शोबा होगी मैं और आप सोच नहीं सकते आज संधिया काल मैं सभी भाई और बहनों का आखवान करता हूँ कि यदि आपने अपने जीवन में पाप का हल नहीं पाया है यदि आपने प्रभू ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन नहीं किया है तो आज इस सभा के बाद मुझ से मिलिये, भाई कृस्टी से मिलिये, भाई जेफरी से मिलिये, यहां और भी कई भाई बैठे हुए है प्रार्थना के लिए जो लोग सामने आते हैं इन में से किसी से मिलिये वे आपको या गाने में जो अगवई करते हैं उनसे मिलिये वे आपको सपश्ट तरीके से बताएंगे कि किस तरह से आप इस नई जीवन को पा सकते हैं आज इस नई जीवन को पाकर ही इस हॉल के बाहर जाएं इस सत्सन को छोड़ कर जाएं ये आपसे मेरा आपसे मेरी बिंती है, आपसे मेरा अनुरोध है प्रभु आप सब को अनुगर दे चैमसी की प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुगरह मिला होगा शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एबम सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पार्ठ्यमला को सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है पहले उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस, हो गया काम, अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोथ साहन देता है, जै मसीह की